सर्व सुविधा युक्त अमन मैरिज गार्डन, शादी पार्टी और किसी भी आयोजन के लिए संपर्क करें। पता तिली अस्पताल रोड, चैतन्य हॉस्पिटल के पीछे।
राम मंदिर का मुद्दा आज भी देश का सबसे बड़ा और अनसुलझा मुद्दा है, जिस पर फिलहाल कोई फैसला नहीं आया है, लेकिन इस पर नवंबर में फैसला आने वाला है। मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर जिले के ज्योतिश्वर आश्रम में शंकराचार्य स्वरूपानंद सरस्वती जी से जब इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि जन्मभूमि के टुकड़े नहीं होना चाहिए और आराध्य राम का मंदिर बनना चाहिए। वहीं अपने शिष्य दिग्विजय सिंह के साधु वाले बयान पर शंकराचार्य ने दिग्विजय सिंह का बचाव किया। देखिए और क्या बोले शंकराचार्य।
अगर आता है तो हम लोगों ने अपनी ओर से जो भी कहना चाहिए था राम मंदिर के संबंध में, वो अदालत में अच्छी तरह से कह दिया है। हमारी एक संस्था है राम जन्मभूमि पुनरुद्धार समिति, उसी ओर से हमारे एडवोकेट ने बहस की है और अभी भी बहस करने के लिए तैयार हैं। हम लोगों का कथन ये है कि जन्मभूमि के टुकड़े नहीं होना चाहिए और वहाँ पर आराध्य राम का मंदिर बनना चाहिए। किसी मनुष्य के रूप में उनका मंदिर न बनाकर ईश्वर के रूप में उनका मंदिर बनना चाहिए और वहाँ पर उनकी विधि विधान से पूजा होनी चाहिए, क्योंकि वो एक सिद्ध स्थान है। उन्होंने ये कहा कि जो नकली साधु का वेश बनाकर बलात्कार कर रहे हैं वो निंदनीय है। जो वास्तव में महात्मा है उनका आदर होना चाहिए और सोच समझकर हमें उनका सत्संग करना चाहिए। तो मात्र सब भगवाधारियों का उन्होंने विरोध नहीं किया है। अब आप देखिए, कुछ ऐसे लोग हैं जो साधु तो बन गए हैं लेकिन रेप में पकड़े जा रहे हैं, तो उनकी अगर हम लोग निंदा ना करें और उनकी ही प्रशंसा करें तो ये अनुचित होगा। तो दिग्विजय सिंह जी ने इस तरह की बात नहीं की। हमने उनसे पूछा भी था टेलीफोन पर, तो उन्होंने कहा था कि हमारा उद्देश्य ये था कि जो लोग नकली लोगों के पीछे लग जाते हैं उनको बचाया जाए। जैसे प्राचीन काल में आपने पढ़ा होगा कि सीता जी का हरण करने के लिए रावण साधु ही बन के गया था। हनुमान जी का रास्ता रोकने के लिए जो काल्मिकी राक्षस था वो साधु ही बन के गया था। तो ऐसे लोग अगर भगवा धारण कर लें तो हम उनका भी अनुसरण करें, ये बात उचित।
नरसिंहपुर से अनुज ममार, सागर टीवी न्यूज़।
सर्व सुविधा युक्त अमन मैरिज गार्डन, शादी पार्टी और किसी भी आयोजन के लिए संपर्क करें। पता तिली अस्पताल रोड, चैतन्य हॉस्पिटल के पीछे। तो संपर्क करें 9329427603, 7879281094।